हमरा सवाल है the function fx is defined in interval function जो fx है किस interval हम defined है 0 से 1 में close interval है then domain of the definition of function f of log 1 मैनस x square इसका हमको domain बताना है fx जो है वो defined है interval 0 से 1 इसका मतलब x की value function के अंदर जो भी value आएगी वो क्या होगी 0 से 1 की बीच में होनी चीए close interval तो यहां पर function के अंदर क्या value आ रही है log 1 मैनस x square इसकी value भी 0 से 1 की बीच में होनी चीए इसका मतलब log 1 मैनस x square यह क्या होना चीए 0 से बड़ा यह उसके बराबर और 1 से चोटा यह उसके बराबर क्या हो जाएगा यह 1 लेस दोन और इकल टू 1 1 माइनस x square less than or equal to e अब क्या है इसको 1 को इदर बेदे यह जाएगा 0 less than or equal to minus x square less than or equal to e minus 1 minus 1 मीनस से मिलिप्राइए कर दे 0 greater than or equal to minus 7 मिलिप्राइए कर नेंगे क्या हो जाएगा इन इक्वैल्टी change रहेगी x square greater than or equal to 1 minus e हो जाएगा और वन माईनस इए कि वेलू क्या होती है two point seven रिकाली होती हे तो one मायनस यह क्या रहे है जिएधिन प्रयू क्या है कि सब्सक्राब निखेटिए ट vi तो स स्क्वेट मैलू हमेसा न्गेटि इसे बड़ी वह तो होती ए और 0 70 ये तो हो ने शक्ती ये पहला किसे और क्या हैус लोक का और मेंट है वह भी क्या होना चीए जरो से बड़ा आ तो 1-mix स्क्वाईरे का उना हीए जरो से बड़ा होना चीए बाइभ गे Θे तो एससवेटेढ वन से छोटी हो चीए दो आइचा क्योंुत रहुक्स excel less than 1 तो x belongs to minus 1 से 1 यह हो गया second क्या करेंगे अब इसके लिए intersection लेंगे final के लिए taking intersection 1 and 2 intersection लेंगे क्या आएगा minus 1 से 1 और x equal to 0 intersection में क्या आएगा सिर्फ और सिर्फ और x equals to 0 अल्वारा जो domain आगया इस function का वो क्या है x belongs to सिर्फ और सिर्फ एक element है 0 तो मारा answer है a